क्या हुआ जब बंदर के सिर में लगा दिया वैग्यानिकों ने इलेक्ट्रोनिक चिप और क्या कभी आपने पेड़ पर अंडों को उगते देखा है नहीं तो आज देखेंगे और आज ये भी जानेंगे कैसे बना IIT का मशूर प्रोफेसर घरीबों का मसीहा और आम दूद से ठक गए तो लोगों ने बना दिया है आलू का ही दूद और खीती करने का एक ऐसा अनोखा तरीखा जो आपके भी होश उड़ा देगा तो जानने के लिए बने रहीएगा वीडियो के एंड तक दोस्तो आज कल के वैग्यानिक ऐसे ऐसे काम करते हैं जो कि हमारे होश उड़ा देते हैं जैसे की जाने माने बिजनिसमेंड एलन मस्क की एक कमपनी है स्टारलिंग और इस कमपनी के तहत ब्रेन मशीन इंटरफेस तयार किया जा रहा है इसका डेमोंस्ट्रेशन पहले भी क की चिप लगी है निराल लिंक के तहट ऐसी टेक्नोलोजी डिवैलप किये जा रही है जो ब्रेन इंटरफेस का काम करें यानिकि आप अपने दिमाग से सारी टेक्नोलोजिकल चीजे को कंट्रोल कर सकते हैं और ये करने के लिए बाल से भी बार एक चिप ब्रेन के अंदर मा क्यवल पक्षी ही देते हैं लेकिन क्या हो अगर अंडे पेड़ पौधों पर उगने लगे तो तब आप क्या कहेंगे ये अंडा मुर्गी के अंडे के जैसा ही होता है इस अंडे की खाश्यत ये है कि आपको इस वेज एग में भी रियल एक जैसी ही पीली जर्दी पहरे की इस अंडे को बनाने के लिए वरस्पती तिल तथा जेल का उपयोग किया गया है पर इसमें वास्त्रिक अंडे की तरह Kemal नहीं होता इस अंडे को बनाने के लिए ज़िस पौधी का उप्योग है उसको सोयाबीन का पौधा माना जा रहा है इस अंडे को उड़ीन के विज्ञान विभाग के चार विधारतियों ने मिलकर तैयार किया है इस आइडिया को इन चार स्टुडेंट्स में से एक फ्रेंसेसा जुकोलों ने इस बारे में बताते हुए कहा कि इस अंडे की सही रेसिपी बनाने में उनको 18 महीने का समय लगा ये अंडा वेच है पर इसके गुण बिलकुल आम अंडे की तरह है दोस्तों IIT करने के बाद अकसर लोग फॉरेंड में नौकरी पाने की सोच रखते हैं पर प्रोफेसर आलोक सागर की सोच बहुत अलग है प्रोफेसर आलोक सागर का जन्म 20 जनवरी 1950 को दिल्ली में हुआ IIT में अच्छा स्कोर करने के बाद IIT दिल्ली में प्रोफेसर बने पर इनका यहां मन नहीं लगा इनको थोड़ा अलग जीवन बिताना था तो इनोंने नौकरी छोड़ दी और अब यह 79 साल के उम्र में कोच्छा माउ में किसान का काम करते हैं इनोंने अपने खेत में फलदार, चिकू, लीचे, नीमबू, मौसंबी, संत्रा, जामून, काजू और सीथा फल के कई पेड लगाए हैं इसलिए ये मुफ्त में गाव के बच्चों को शिक्षा भी दीते हैं ये बहुत ज्यादा होश्यान है जिसके चलते ये गाव के लोगों की बहुत मदद करते हैं लोग आई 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 टी करने के बाद करोड़ों रुपए के घर और बंगला गाड़ी खिलेते हैं और वहाँ इनके पास दस बाई दस की जोपड़ी हैं दो जोड़ी कुर्ता पाजामा, साइकल और कुछ बरतन इनका कहना है कि ये ही असली जीवन है दोस्तो आप तो जानते ही होंगे कि अभी तक गाई भैस, भेड़ बकरी या अन्य पश्यों के दूद का ही लंबे समय से उप्यों किया जा रहा है फिर चाही वो पीने के लिए हो या फिर चाय कॉफी या कोई स्पेशल डिश बनाने के लिए लेकिन समय के साथ साह दूद के कई सारे खेर डेरी विकल्प भी महासार में आते हैं जैसे सोया दूद, बादाम का दूद पर अब इस लिस्ट में एक और नाम जुडने जा रहा है हम बात कर रहे हैं आलो की और अब माकेट भी बहुत जल्द आलो से बना दूद आने वाला है इस दूद को एक स्वेडिश कंपनी लाँच करने वाली है इस दूद का नाम उन्होंने डग पोटेटो मिल्क रखा है आप जान का हैरान हो जाएंगे पर ये दूद काई भैस की दूद से भी ज्यादा अच्छा है इस दूद में सारे दूद के मुकाबले ज्यादा प्रोटीन है और उस हिसाब से इसका भाव भी बहुत ज्यादा है 6 लीटर दूद की कियमत 1268 रुपए है कोरोना संकट की बीच ज्यादा तर कंपनिया अपने ग्रहकों को संकर्मन की चपेट में आने से बचाने के लिए कई कोशिश कर रही है कई कंपनियों ने कॉंटेक्ट लेस हॉम डिलिवरी सुविधा शुरू की अब इस कड़ी में Neuro Robotics की मदद से डॉमिनोस ने आपके दर्वाजे तक पीजा पहुंचाने का नया तरीक का खूज निकाला है R2 Neuro Robotics का कस्टम Autonomous Vehicle On Road Delivery रॉबोट है इसे अमेरिका में इस्तिमाल करने की मनजूरी मिल गई है इस सुविधा फिलाल अमेरिका की हूस्टन और टेकसास में शुरू की गई है ये रॉबोट आटमेटिक चलेगा और गूगल मैप और एरिया मैप के हिसाब से काम करेगा और जिसने पीजा ओडर किया है उसे खास चार डिजिट का पिन दिया जाएगा जिसकी मदद से ही रॉबोट को खोला जा सकता है रॉबोट में आउनलाइन पेमेंट और आफलाइन पेमेंट दोनों कर सकते हैं और पेमेंट करने के बाद ही पिन जनरेट होता है दोस्तों हर एक जगह पर खेती करने के लिए काफी अनोखी तरीके अपनाई जाते हैं पर अभी हम आपको जो तरीका दिखाएंगे ऐसा तरीका आपने कहीं नहीं देखा होगा इस तरीके से इंडोनेशा में फार्मिंग होती है ये पहले एक छोटा सा तालाब बनाते हैं और उसके आजू-बाजू में पेड़ का एक घेरा बनाते हैं ताकि तालाब का पानी सूखे न और फिर खेत के चारों तरफ जाते हुए नाले बनाते हैं जो घूम के तालाब में ह आते हैं फिर बारिश होने पर जब पूरा खेत भर जाता है तब पहले पूरे खेत में चामल उगाए जाते हैं जिसके बाद इस खेत में कई सारी मचलियां चोड़ दी जाती हैं ये मचलियां चावल में से कीडों को साफ करती हैं और ऐसा करने से चामल की खेती में 10% का मु दिया जाता है क्योंकि इतने दिनों से जीव जंतु खाके मचलियों की आबादी पांच गुना गई होती हैं। ये मचली और चामल दोनों को बेचके काफी अच्छा मुनाफ़ा कमाते हैं। बेचके करके इनोंने सारे मचली खाली और यहां तकी सील्स ने नेट भी फार दी जो ये बताता है कि जानवर भी हमसे कम नहीं होते। जिसके बाद इस विंग सूट को तयार किया गया। इस सूट के चेस्ट माउंट पर दो काबन प्रोपेलर और कथित इंपैलर्स लगाए गए हैं। अभी इस सूट का इस्तिमाल सिर्फ टेस्टिंग लेवल पर किया जा रहा है। आम तोर पर विंग सूट की स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है। लेकिन इसे इस तरह डिजैन किया गया है कि इसकी स्पीड 300 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा की जा सकती है। दुनिया भर में लोग गिरीज वर्ल रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाने के लिए क्या क्या नहीं करते। और ये रिकॉर्ड दिलीफ ने 5 सितंबर को बनाया था। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें।